जय हिंद। आज हम लोग जानेंगे 10th class NCERT math का एक्सरसाइज वन दशमलव वन को सॉल्व करने का तरीका और उसके लिए क्या क्या Basic Concept हो सकती हैं, वो सारा चीज़ हम लोग आज इस वीडियो लेक्चर में समझेंगे, ठीक है। तो चलिए यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, सबसे पहले तो एन सी ई आर टी जो है, एन सी ई आर और टी का जो एक्सरसाइज जो है वन दशमलव वन, इसके हम लोग सॉल्व करने के लिए कुछ Basic Concept जानने वाले हैं। और यहाँ पे आपको उसमें सबसे पहले यहाँ पे संख्याएं के बारे में जानना है, ठीक है। तो देखिए संख्याएं आपने नाम तो सुना होगा, जैसे कि 1 2 3 4 5 6 ऐसे करके जो अनंत तक इन्फिनिटी तक जाती हैं, ठीक है। चलिए यहाँ पे आपको संख्याएं के बारे में बिल्कुल Basic Concept के साथ समझना है। देखिए संख्याएं यहाँ पे बेसिकली दो प्रकार की होती हैं। एक पहला जो प्रकार होता है जिसको हम लोग बोलते हैं वास्तविक संख्याएं, ठीक है, जिसको क्या बोला जाता है, वास्तविक संख्याएं, ठीक है, वास्तविक संख्याएं। और दूसरा जो यहाँ पे होता है जिसको हम लोग बोला जाता है काल्पनिक संख्याएं, ठीक है, काल्पनिक संख्याएं। चलिए यहाँ पे तो आपने दो तरह की संख्याएं के बारे में सुना, एक वास्तविक संख्याएं और एक काल्पनिक संख्याएं, ठीक है। अब यहाँ पे ये चीज़ समझना है कि आखिर वास्तविक संख्याएं क्या होती हैं और काल्पनिक संख्याएं क्या होती हैं। तो देखिए यहाँ पे जो वास्तविक संख्याएं होती हैं इसमें बहुत सारी संख्याएं आती हैं जो आप लोगों ने सुना होगा, ठीक है, जो आपने नाइन्थ एट्थ क्लास में उसको सुना होगा। जैसे कि एक में आती है यहाँ पे प्राकृत संख्याएं, ठीक है, जिसको हम लोग प्राकृतिक संख्याएं भी बोलते हैं, प्राकृतिक संख्याएं। और यहाँ पे दो में आती है यहाँ पे पूर्ण संख्याएं, जिसका नाम आप लोगों ने सुना होगा, ठीक है, पूर्ण संख्याएं। थर्ड में आती है परिमेय संख्याएं, परिमेय संख्याएं। और यहाँ पे फोर्थ में आती है क्या चीज, अपरिमेय संख्याएं, अपरिमेय संख्याएं। और यहाँ पे फाइव में आती है पूर्णांक, ठीक है, यहाँ पे पूर्णांक। तो देखिए पूर्णांक संख्या भी इसको हम लोग बोल सकते हैं। अब यहाँ पे तो आपने टोटल पांच प्रकार की संख्याएं पढ़ी, प्राकृतिक संख्याएं, पूर्ण संख्याएं, परिमेय संख्याएं, अपरिमेय संख्याएं और पूर्णांक, ठीक है। और ये जितना भी पांचों आपने पढ़ा ये सभी वास्तविक संख्याएं के अंदर आती हैं, ठीक है। अब यहाँ पे हम लोग एक एक को डील करेंगे, एक एक को समझेंगे। सबसे पहले थोड़ा सा हम लोग यहाँ पे काल्पनिक संख्याएं के बारे में जान लेते हैं, ठीक है। तो बेसिकली जो काल्पनिक संख्याएं होती हैं आपको इसको 10th class में नहीं पढ़ना है, इसको आपको 11th class में पढ़ना है, ठीक है।
तो थोड़ा सा हम इसको जान लेते हैं। जैसे कि यहाँ पे कोई हम लोग नंबर लेते हैं एक्स स्क्वायर प्लस टू और इज इक्वल टू ले लेते हैं जीरो, ठीक है। इसको हम लोग सॉल्व करते हैं, ठीक है। तो एक्स स्क्वायर और टू को आप बराबर के इस साइड भेजिएगा तो बराबर में आ जाएगा माइनस टू, ठीक है। अब यहाँ पे हम लोग क्या करते हैं, इस स्क्वायर को बराबर के इस साइड भेजते हैं, तो इसको जब बराबर के इस साइड भेजेंगे तो प्लस माइनस रूट अंडर हो जाएगा माइनस टू। और ये जो संख्या है ये है हमारा काल्पनिक संख्या है, यानी कि रूट के अंदर जो चीज़ माइनस में हो, ठीक है, उसको हम लोग क्या बोलेंगे, काल्पनिक संख्या बोलेंगे। तो बेसिकली आपको इसको तो यहाँ पे नहीं पढ़ना है, इसको आपको पढ़ना है इलेवंथ क्लास में। तो जब आप इलेवंथ क्लास में जाइएगा तो इसको बेसिक से आप लोग वहाँ पे पढ़िएगा, ठीक है। फिलहाल हम लोगों को क्या पढ़ना है, यहाँ पे वास्तविक संख्या है जितनी भी है इसको हम लोगों को पढ़ना है और समझना है, ठीक है। तो चलिए हम लोग एक एक को अलग से हम लोग समझने की कोशिश करते हैं, ठीक है। तो चलिए अब यहाँ पे हम लोग समझते हैं वास्तविक संख्याएं, ठीक है, जिसको इंग्लिश में हम लोग रियल नंबर्स बोलते हैं। और वास्तविक संख्याएं के अंदर जो हमने फर्स्ट में लिखा था प्राकृतिक संख्याएं, जिसको हम लोग इंग्लिश में बोलते हैं नेचुरल नंबर, ठीक है। चलिए यहाँ पे बेसिकली आप लोगों को बस इतना समझना है, प्राकृतिक संख्या हम लोग उसको बोलते हैं जो काउंटिंग का नंबर होता है, ठीक है, यानी जो गिनती की नंबर्स जो होते हैं, गिनती की संख्या जो होते हैं, उसको हम लोग प्राकृतिक संख्या नेचुरल नंबर बोलते हैं, ठीक है। जैसे कि एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, ऐसे करके आपका यहाँ पे इन्फिनिटी यानी कि अनंत तक जाएगा, ठीक है। तो अगर आप लोगों को इसका परिभाषा लिखना है तो आप लोग लिख सकते हैं गिनती की संख्या को हम लोग प्राकृतिक संख्या कहते हैं, जिसको इंग्लिश में नेचुरल नंबर कहा जाता है, ठीक है। हम सिर्फ बेसिकली यहाँ पे समझाएंगे और परिभाषा हम बोल देंगे। अगर आप लोगों को लिखना होगा तो वीडियो को पॉज करके आप लोग लिख सकते हैं, ठीक है। चलिए दो नंबर में हम लोगों को क्या देखना था, दो नंबर में हम लोगों को देखना था पूर्ण संख्या, ठीक है। पूर्ण संख्या देखना है हम लोगों को, जिसको इंग्लिश में हम लोगों को बोलता, बोला जाता है होल नंबर, ठीक है, होल नंबर। चलिए तो पूर्ण संख्या होल नंबर किसे कहते हैं, थोड़ा ध्यान दीजिएगा यहाँ पे। देखिए वह संख्या, ठीक है, जो जीरो से लेके अनंत तक जाता है उसको हम लोग होल नंबर पूर्ण संख्या कहते हैं। या फिर दूसरे शब्दों में हम लोग कह सकते हैं कि अगर नेचुरल नंबर में हम लोग जीरो को जोड़ दें, जीरो को ऐड कर दें, तो वो हमारा पूर्ण संख्या हो जाएगा, ठीक है। जैसे कि फॉर एग्जांपल में हम लोग लिख सकते हैं क्या चीज़, जीरो, एक, दो, तीन, चार, ऐसे करके आपका इन्फिनिटी अनंत तक जाएगा, ठीक है। तो आप लोग उम्मीद करते हैं कि पूर्ण संख्या भी आप लोग समझ चुके होंगे, ठीक है। चलिए अब हम लोगों को थर्ड में समझना है परिमेय संख्या, ठीक है। परिमेय संख्या जिसको इंग्लिश में हम लोग बोलते हैं रेशनल नंबर, ठीक है, रेशनल नंबर। तो देखिए परिमेय संख्या रेशनल नंबर किसे कहा जाता है, थोड़ा आप लोग यहाँ पे ध्यान दीजिएगा। देखिए वह संख्या जो p बटा q के रूप में हो, ठीक है, क्या हो, वह संख्या जो p बटा q के रूप में हो, और यहाँ जहाँ पे p और q दोनों क्या हो, p और q दोनों हो यहाँ पे, पूर्णांक हो, ठीक है। P और Q क्या है, दोनों पूर्णांक हो, पूर्णांक हो। और एक कंडीशन और है यहाँ पे, नीचे वाला जो Q है, Q बराबर जीरो नहीं होना चाहिए, ये कंडीशन यहाँ पे फुलफिल करें तो समझ जाइए कि वो संख्या परिमेय संख्या है। जैसे कि फॉर एग्जांपल में हम लोग ले सकते हैं, जैसे कि दो बटा चार, ये दो बटा चार जो है ऊपर ये P के फॉर्म में है, नीचे ये Q के फॉर्म में है, ठीक है, P बटा Q के फॉर्म में हो गया। और यहाँ पे Q वाला जो है ये चार नहीं है, ठीक है। एक दूसरा एग्जाम्पल लेते हैं, जैसे कि छः बटा जीरो, और ये जो है हमारा यहाँ पे क्या है, परिमेय संख्या नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि नीचे Q जो है, Q की जगह पे क्या है, ऊपर P वाला तो P बराबर सिक्स है, लेकिन नीचे Q बराबर क्या है, जीरो है, और Q बराबर जीरो नहीं होना चाहिए, तब हम समझेंगे कि वो संख्या क्या है, परिमेय संख्या है। तो यहाँ पे आप लोग समझ चुके होंगे कि परिमेय संख्या क्या होता है, ठीक है। चलिए अब हम यहाँ पे फोर्थ नंबर में समझते हैं अपरिमेय संख्या, ठीक है, जिसको इंग्लिश में बोला जाता है इरेशनल नंबर, ठीक है। और बहुत ही आसानी से आप लोग इसको समझ सकते हैं, बस थोड़ा सा आपको ध्यान देने की जरूरत है, ठीक है। देखिए अपरिमेय संख्या उसको बोलते हैं जो कि पहला चीज तो यहाँ पे रूट में दिखना चाहिए, जैसे कि यहाँ पे रूट पाँच, रूट तीन, रूट सात, और यहाँ पे जब आप इसका रूट सॉल्व हल करें, सॉल्व करें, तो यहाँ पे वो क्या हो, रिपीटिंग वैल्यू नहीं आना चाहिए, ठीक है। रिपीटिंग वैल्यू का मतलब ये हुआ कि जैसे कि यहाँ पे मान चलिए कोई भी नंबर है, सपोज हम मान लेते हैं तो फोर दशमलव एक दो सात नौ आठ चार कुछ भी आ रहा है, ये रिपीट नहीं कर रहा है एक दूसरे को, ठीक है। जैसे कि कोई नंबर ऐसे आता है जैसे कि फोर दशमलव एक दो एक दो एक दो एक दो, ये क्या है, एक दूसरे को रिपीट कर रहा है बार बार, ये क्या है, एक दो को रिपीट कर रहा है, यानी कि इस प्रकार का नहीं आना चाहिए, कुछ भी इसमें अलग आ जाना चाहिए, ठीक है। रिपीटिंग वैल्यू नहीं आना चाहिए, यानी कि उसका जब आप रूट को हल करें तो इस प्रकार का कोई भी आ सकता है, ठीक है। तो उसको हम लोग क्या बोलेंगे, अपरिमेय संख्या हम लोग बोलेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे आप लोग अपरिमेय संख्या समझ गए होंगे, ठीक है। अब हम लोगों को पाँच नंबर समझना है क्या चीज़, तो पूर्णांक संख्या, ठीक है, जिसको हम लोग पूर्णांक संख्या, जिसको हम लोग इंग्लिश में क्या बोलते हैं, इंग्लिश में बोला जाता है इंटीजर, ठीक है, इंटीजर नंबर बोला जाता है, ठीक है। तो देखिए पूर्णांक संख्या इंटीजर नंबर किसे कहता है, कहा जाता है, थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा। देखिए वैसा संख्या, सबसे पहले आप लोग नेचुरल नंबर समझे जो कि वन से लेके अनंत तक जाता है। उसके बाद पूर्ण संख्या समझे आप लोग होल नंबर जो कि जीरो से लेके अनंत तक जाता है। लेकिन ये जो पूर्णांक संख्या जो होता है उसमें एक कंडीशन ये होता है कि जीरो से लेकर के जो प्लस में एक दो तीन चार पाँच ऐसे करके इन्फिनिटी अनंत तक जाता है, वैसा ही सेम माइनस में भी इधर minus one, minus two, minus three, minus four ऐसे ऐसे करके कहाँ तक जाता है, माइनस इन्फिनिटी तक जाता है, ठीक है। यानी कि वह संख्या जो माइनस अनंत से लेकर के प्लस अनंत तक जाता है उसको हम लोग पूर्णांक संख्या कहते हैं। तो यहाँ पे आप लोग ध्यान से इस चीज़ को समझ गए होंगे, ठीक है। तो यहाँ पे हमने क्या समझा, यहाँ पे हम लोग संख्याएं में दो तरह की संख्याएं समझा, एक वास्तविक संख्या, एक काल्पनिक संख्या। वास्तविक संख्या क्या क्या होती है वो हमने समझा, काल्पनिक संख्या कब क्या होता है और कहाँ पढ़ना है वो हमने यहाँ पे समझा, ठीक है।